जैसा कि आप जानते हैं कि मैट्रिक इंटर वालों का सेंटर पे एकजाम होने जा रहा है जिसके लिए एक जागरान ने खबर दिया था कि अलग से एर्मिट कार्ड जारी होगा उसके बाद एक खबर और आई तीस तारीक के डेट में किसका तो यह भासकर का खबर आया इसने भी कहा कि अलग से जारी होगा मैट्रिक इंटर का एर्मिट कार्ड और उसके बाद भासकर ने फिर से चार नवंबर के डेट में एक और न्यूज दिया और इसमें कहा कि छट बाद सुरू हो जाएगी मैट्रिक और इंटर के सेंटर परिक्षा के ते जारी और यहां पर दे की बाद थी उसके लिए फिर से भासकर ने चार नवंबर के डेट में एक न्यूज दिया है मैं आपको बता दूँ कि जैसे ही स्कूल कॉलेज खुलेगा छटकी छुट्री के बाद 11 तारिक से इंटर का सेंटर पर एकजाम और 19 तारिक से मैट्रिक वालों का सेंटर पर कुछ बच्चों ने भी सवाल किया कि अगर हमारा स्कूल कॉलेज अगर सेंटर पर एकजाम ले ही नहीं तो क्योंकि हमारे मंतली एकजाम नहीं होते हैं तो सेंटर पर एकजाम हमारा स्कूल लेगा कि ना लेगा कि ना लेगा और अगर नहीं लिया तो तो ऐसे केस में क्या ह उसका भी मैं बताने वाला हूँ क्योंकि 15 राक मैंट्रीक के बच्चे है próxim 10 राक इंटरिख are is think i पहली बात मैं आपको सब्सक्राइद कर दूым कि यह जो बार बार कही जा रही है बात की metric और इंटर के लिए अलग से admit card जारी होगा, admit card जारी होने नहीं जा रहा है क्योंकि admit card अगर जारी होना होता, हलाकि इससे पहले अभी हुता नहीं, आप जानते ही हैं, क्योंकि sent up exam में generally वही बच्चे सामिल होते हैं जिन्होंने matric और inter का form भर दिया है, जिन बच्चों ने exam form भर दिया, matric का भरा हो जाहे इंटर का भरा हो, जहां से exam form भरा, जिस स्कूल से exam form भरा, बस उस स्कूल में जा करके उनको sent up exam दे देना है, यहां पर जो एक confusion आता है ना कि हमारा स्कूल और college अगर sent up exam ले ही नहीं तो, देखिए यहां पर आपको एक वाद समझनी होगी कि विहार बोड तक आपका sent up exam का marks, आपका result पहुचना चाहिए, अब आपका school या college परिक्षा ले करके result भेजे, या बीना परिक्षा लिए, बीना exam लिए ही आपका result बना कर भेज दे, उससे मतलब नहीं है, आपका result बना कर भेज दिया आपके school ने, आपके college ने, आपका काम हो गया, तो बीहार बोड होंगे, बीना exam लिए बनाया गया, या फिर exam लेके बनाया गया, उससे बीहार बोड को मतलब नहीं है, तो यहाँ पर आप समझगे होंगे, कि आपका school college अगर exam नहीं भी लेता है, फिर भी उसको result बना कर भेजना होगा बीहार बोड को, क्योंकि अगर आप आपका रिजल्ट ना गया, तो फिर आप sent up में absent माल लिए जाएंगे, और अगर sent up में absent माल लिए गए, तो फिर जो final metric और इंटर का exam होता है ना, उसका admit card आपका आएगा ही नहीं, यह बात आप समझगे होंगे, अब रही बात की practical वाली, तो practical वाली बात को मैं बताने से प इसे होते हैं, उनमें 80-80 नमर का exam होने वाला है, इंटर में 70-70 नमर का exam होने वाला है, इसका practical वाले विसे होगा, तो यह copy जो है ना, आठ पेज की नहीं रहेगी, चोबिस या 32 पेज की रहेगी, और यहां पर जो monthly exam लिखा रहता था यहां पर आपका sent up exam लिखा रहेगा, copy copy में इसलिए भी जानना ज़रूरी है ना, क्योंकि अब sent होने पर आपका result ना बनने पर आपका admit card रूपने का डर रहता है, अब यहां पर मैं बता दूँ कि इसमें चुंकि practical वाले विसे होगा अगर हम बात करें तो इंटर में 70 नमर का exam होगा इसमें भी, और 80 नमर का exam इने का नियम बिहार बोड के अस्तर से होता है, लेकिन practical लेना या ना लेना ये depend करता है तो आपके school पर या college पर हो सकता है किसी-किसी college में practical जमा लिया जाए, copy बनवाया जाए, हो सकता है कि ना भी बनवाया जाए, यह आपको पूछना होगा अपने school college से, तो मेरे ख्याल स देना है center का, और 19 तारिक से exam देना है matrix वालों को center का, और आपका अपने ही school में ये exam होगा, copy भी आपके अपने ही school वाले चेक करेंगे, result भी आपके अपने ही school वाले बनाएंगे, और उस result को बना करके अपने school college वाले आपका बिहार बोड को भेज देते हैं, यही बस इसका तरीका होता है, तो फिलाल इस वीडियो को लेतना ही मिलते हैं, अगले update के साथ नई वीडियो में